चलिए देखते हैं हमने इस पाठ में क्या क्या पढ़ा। हमने ध्वनि के बारे में पढ़ा था। ध्वनि ऊर्जा का एक रूप है जो हमारे कानों में श्रवण का संवेदन उत्पन्न करती है। कंपमान वस्तु ध्वनि उत्पन्न करती है। हमने संपीड़न और विरलन के बारे में पढ़ा। हमने पढ़ा ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है और तरंग दो तरह की होती है, अनुदैर्घ्य और अनुप्रस्थ। अनुदैर्घ्य तरंग को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं और अनुप्रस्थ तरंग को हम ट्रांसवर्स वेव कहते हैं। फिर हमने ध्वनि तरंग के अभिलक्षण पढ़े थे। पहला अभिलक्षण था तरंग दैर्घ्य, जिसको हम लैम्डा से दर्शाते हैं। दो क्रमागत संपीड़नों अथवा दो क्रमागत विरलों के बीच की दूरी होती है। फिर हमने आयाम के बारे में पढ़ा। फिर हमने आवृत्ति के बारे में पढ़ा था, जिसको हम न्यू से या एफ से दर्शाते हैं। इसका एसआई मात्रक हर्ट्ज होता है। अधिक आवृत्ति अधिक तारत्व और कम आवृत्ति कम तारत्व। फिर हमने आवर्तकाल के बारे में पढ़ा। Mu is equal to one upon T होता है और v is equal to mu into lambda होता है। ट्वेंटी हर्ट्ज और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच की ध्वनि को हम सुन पाते हैं। ट्वेंटी हर्ट्ज के कम की ध्वनि को अवश्रव कहा जाता है और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा की ध्वनि को पराध्वनि कहा जाता है। फिर हमने पराध्वनि के अनुप्रयोग पढ़े। साफ करने का साधन, दरार का पता लगाना, अल्ट्रासोनोग्राफी और इकोकार्डियोग्राफी। हमने सोनार के बारे में पढ़ा, जिसकी फुल फॉर्म थी साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। और आखिर में हमने मानव कर्ण के संरचना की बात करी थी। धन्यवाद।